हेलो असलाम आज़कों ब्यूटिफो वेडिस आई होप यू आर फाइन गुड मॉर्निंग ओल तो यह मेरा लुक है रात का निका का जो मैं अपनी कसन के निका में गई थी शॉट फॉर्म अप शादी यह नहीं शादी बात में होगी वह सारी मस्तिया भी आप लोगों के साथ निशाला शेयर करूंगी तो अब हम जा रहे हैं शादी के मेनियों पर वहां पर जाके आप से बात होगी यह आज का लुक है विदाउट फिल्टर जो मैंने क्रिट कर रहे हैं यह लाइट न दिखा रही हैं आप लोगों को मैंने नेट की बड़ी जबरदसती सतार वाली सा वाओंगी हम करने वाने बहुत दर मस्ती मजा कर फंत रहना है आपको मेरे साथ तो फ्रेंट्स मैं आई हूँ शादी में मेरे कर दिन का निका हैंको और मैंने बहुत दिन बार पर नहीं चूड़ी हैं और यह महीं प्यार सिर्णी हमी यह लोकी सो फ्रें प्रेंटी की में टूरिय बार थारों मेरे घ्रोलााझ पैणा था, हमी यह आतो 295 0033 đến मेरे हाटो मेना नहीं चूरिया मेरे हाटो मेना चूरिया नहीं तो है आपकार बस्ते बटूरीया स्वाइं चूरिया आप रोंग थाई रोंग मादा धूरिया यूरी आटर लग कारीजिक्ट प्रक्षिन आती है हम रेट क्यों तरदी में लिट्स टेग अरट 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 इच्छे रहो नहीं जाज़ी को तेखाएं अरट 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 मार अच्छा है दुमारा कॉन याद तेकनम अच्छा नहीं अरट इरट अरट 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 So, क्या च्छा अरट हम अरट कि इस यहां का टिक टॉक्ते को लिएक्राइब में, मुछी मिठा बहुत पसंद है और वह कि भी गायर woreम कि ऑ स्वीट दिशन बहुत रह लिया पाबंदियों में अब मैं बस शादी करके अजाद होना चाहती हूँ पर क्या गारेंटरी है कि आगे वहां रोक टोक नहीं होगी वहां तो मेरी नेचर को देखे और मसले मसाइल पैदा हो जाएंगे और तो और सास सुसुर के सामने जुक्के रहना पड़ेगा नंद और देवर जेट की बत्तमीजिया बरदाश करो उपर से वहां तो मैं खुल के न हस सकूंगे और ना ही रो सकूंगी यहां तो फिर भी सुना लेती हूं गुस्सा निकाल लेती हूं वहां तो हर वक्त हर चीज का डर ही लगा रहेगा और पूरे घर का काम भी मुझे केले को करना पड़ेगा नहीं भाई घरवालों के साथ फिर भी गुजारा कर लूँगी आखिर मेरी सुन तो लेते हैं कभी न कभी मुझे नहीं करनी को शादी वादी शादी कैंसल सब के सब मतलब ही यहां चीज करूँगा और मैं घर के निकलने से बिकुल ही डरता ना मेरे पर यसे जंजोगा फरकपटरे वाला सीरीजी वात है सब के सब मतलब ही हैं आजकल बस बोल तो देते हैं बड़ी असानी से के हमारी जरूरत हो तो हमें बता देना हाँ अगर कभी नीट पड़ भी जाए तो उसलिए तब आती है सामने इसलिए भई किसी पे भी यकीन नी करना चाहिए आजकल के जमाने में मुझे तो वैसे भी किसी पे इतनी जर्दी यकीन नी आता लेकिन अगर कर लूँ और वो मेरा यकीन तोड़ दे फिर मुझे गुसा आता लेकिन खुद पे अगर खुद का मतलब और हम बुला लें तो फॉरन ऐसे हाजिर हो जाते हैं जैसे बैठे ही हमारे लिए थे मैं कहते हूं कि अगर अपनी बात पूरी नी कर सकते तो अतनी बढ़ाईयों और शोखिया मालने की जरूरत ही क्या है ओ सौरी शोफ जो करना होते हैं जूटी बाते जो करनी होती हैं भई बस अपनों पर यकिन होना चाहिए कि अल्ला ने आपके नसीब में जो लिखा है जितना लिखा है आपकी महनत से वह आपको मिल जाएगा और जूटे लोगों से कोसो दूर रहना चाहिए चोटे चोटे लफ बोलने से गुरेज किया कीजे ये चोटे चोटे लफ आपको किसी का गुलाम भी बना सकते हैं जैसे के कबूल है कबूल है कबूल है कहना रहीं लव यू आल ये मर्द भी बहुत अजीब चीज है जब किसी को ये पता चल जाए ला कि हम इसके बगाई जिन्दा नहीं रह सकते तो वो हमें जिन्दा नहीं रहने देता तो ये बात कभी पता ना चलने दे कि हम किसी के बगाई जिन्दा नहीं रह सकते हैं अगर पता चल गया कि हम किसी प्रिणी गया होगा। मुझे तो लगता है घरा आगी होगा बस मुझे बात करने का दिल नहीं होगा। नहीं नहीं इतना तु प्यार करता है मुझे ऐसी तो नहीं करेगा मेरे साथ। इतने यकीन से मैं कैसे कह सकती हूं कि मुझे प्यार करता है शायद ना करता हो। मैं उससे गन परिंट पी तो आई लव यू नी बुलवाती ना खुद ही बोलता रहता है मुझे हर वक्त दुनिया में कितने लोग एक दूसरे को आई लव यू बोलके और जगब या फिर्स चला लेते हैं पर उसका प्यार मेरे लिए सच्चा है साफ दिखता है उसके चेहरे से यार क्यों पेर नहीं तुम्हारे पास जाद हुआ है जो तुमें सच और जूट का पता लग जाता है मतलब कि वो जिब के मुवाला मुझे धोका दे रहा है